6 सितंबर 2022 की ये रही लेटेस्ट खबरें। ब्रिटेन होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल ने दिया अपने पद से इस्तीफा। नीतीश कुमार आज दिल्ली में विपक्षी नेताओं के साथ मुलाकात करेंगे। सोनाली फोगाट के केस में गोवा पुलिस ने नोएडा सेक्टर के 52 फ्लैट में जांच की। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना आज पीएम मोदी के साथ द्विपक्षीय बैठक करेंगी। हरियाणा नूंह के पुन्हाना इलाके में मदरसे में पढ़ने वाला 11 साल के छात्र की शव मिला। लखनऊ लेवेना होटल के अग्निकांड में चार लोगों पर लापरवाही और गैर इरादतन हत्या का केस दर्ज किया गया। पश्चिम अफ्रीका के बुर्किना फासो में आईईडी ब्लास्ट में 35 नागरिक मारे गए। दिल्ली सरकार को बर्खास्त करने की मांग को लेकर राष्ट्रपति मुर्मू से मिलेगी बीजेपी विधायक। साइरस मिस्त्री का आज मुंबई में किया जाएगा अंतिम संस्कार। लखीमपुर हिंसा में आशीष मिश्रा के जमानत याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में होगी सुनवाई। कर्नाटक सरकार ने बेंगलुरु में बाढ़ में निपटने के लिए 300 करोड़ रुपए जारी किए। गाजियाबाद के नहलझाल के पास एनकाउंटर में दो बदमाशों को लगी गोली, पुलिस ने अस्पताल में भर्ती कराया। रात साढ़े दस बजे बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के घर पहुंचे गृह मंत्री अमित शाह। महाराष्ट्र के मंत्री नितिन राउत बोले, नागपुर में कोरोना की तीसरी लहर आ गई है, इस सप्ताह से बढ़ेगी सख्ती। यूपी चुनाव से पहले बीजेपी ने की जिला प्रभारियों की घोषणा। भारत की जीत पर पीएम मोदी का ट्वीट, वेकेशन और क्रिकेट दोनों के लिहाज से आज का दिन शानदार। आप सांसद संजय सिंह के खिलाफ पंजाब के लुधियाना की अदालत में गिरफ्तारी वारंट जारी किया।